क्या हालत है, फुलिस की क्या तैयारियां है, कैसे सब्रक्राइब कर दिया गया है, कानून वे अस्ता बिल्कुल सामान ने है, कहीं कोई ऐसी बात नहीं है, श्यायर में भी कहीं कोई ऐसी दिक्कत नहीं है, जन्पद में भी आज़ेगा इसी सामान ने है, फुलिस की तैयारिय सब्सक्राइब कर दिया गया है और सोशल मीडिया पर भी हमारी निगाह है और कहीं से किसी तरकी कोई समस्याभी तक नहीं आई है क्या घटना हुई थी सर कल कुछ प्रकार का है कि यह जो व्यक्ति है आरोपी साजित अगरेल परिवाय उसके सामेर रखता है उसके घर में आना जाना भी था और कल शाम को साड़े साथ बजे ऐसा बताया गिए कि वो सिर्वियों से घर में आया और उपर चछत पर सीधा चला गया जा करके वहां उसने जो दोनों बच्छे खेल ले थे प्याक्तिमान किया और दोनों बच्छों की हत्या कर दी और वहां से फिर नीचे निकल के आया और जो जाने लगा तो भीर ने उसको पकड़ने के लिकिन भीर से निकल के वो भाग गया पुलिस को सूचना मिलते ही पुलिस ने मौके पहुंच करके सित्य को समाला और चब यह पता चला कि वहां से भाग गया तो इसकी तलाश में टीमें भी निकाल दी गई थोड़ी दर के बाद ही सूचना मिली कि शेखुपुर के परिवारी जनों के दवारा फाइयार लिखाई गया है जावेड जो उसका भाई है वो भी नाई का ही काम करता है उसकी तलाश में भी टीमें निकाल दी गई है और बहुत जल्दी उसको भी ग्रफ्तार कर लिया जाएं कि क्रिमिनल बैग्राउंड ने इन दोनों का पाज जेसे नहीं मिला लेकिन बागी जगो भी तलाश कराई जा रही है